दोस्तों, आप में से काफ़ी सारे छात्रों का अक्सर कमेंट आते रहते हैं कि bihar post matric scholarship के लिए आवेदन प्रक्रिया कब से शुरू किया जाएगा, क्योंकि आपको पता होगा bihar post matric scholarship के लिए जो पेपर कटिंग के माध्यम से बताया गया था कि आपका जो आवेदन है तेरह सितंबर से शुरू कर दिया जाएगा। यहाँ पे सितंबर मंथ भी ख़त्म हो चुका है, अब आपका अक्टूबर भी आ चुका है। ऐसे में काफ़ी सारे छात्र अक्सर कमेंट करते रहते कि हमारा जो post matric scholarship का आवेदन प्रक्रिया कब से शुरू किया जाएगा। हम आपको सारी डिटेल समझाएंगे कि bihar post matric scholarship के लिए कब से आवेदन शुरू होने की संभावना है और साथ ही जो भी छात्र इसके लिए आवेदन करना चाहते हैं तो उनको किन प्रकार के डॉक्यूमेंट रेडी करने की आवश्यकता है, जिसकी पूरी जानकारी इस video में कवर की जाएगी। आपसे रिक्वेस्ट है, video को अभी तक लाइक नहीं किया तो लाइक कर दीजिए, साथ ही चैनल को Subscribe कर लीजिए, आने वाले हर एक video की नोटिफिकेशन आपको मिल पाएगी। साथ ही अभी तक आपने टेलीग्राम चैनल से ज्वाइन नहीं करा है तो जाकर टेलीग्राम चैनल से ज्वाइन हो जाइए, जिससे आने वाली हर एक video की जो भी नोटिफिकेशन होगा या जो भी योजना आती है गवर्नमेंट की, जो भी नोटिफिकेशन होता है सबसे पहले हम Telegram Group में शेयर कर देते हैं ताकि आप तक सबसे पहले नोटिफिकेशन पहुंच पाए। आइए चलते अपने स्क्रीन पर और सारी जानकारी बताते हैं bihar post matric scholarship के बारे में, कब से आवेदन होने की संभावना है और क्या-क्या दस्तावेजें आपको देने की आवश्यकता पड़ेगी। दोस्तों, आप यहाँ पे देख पा रहे होंगे एक नोटिफिकेशन आपके सामने है जिसमें क्लियर बताया जा रहा है कि post matric scholarship का ऑनलाइन आवेदन 9 अक्टूबर तक लिया जाएगा। 9 अक्टूबर ख़त्म हो चुका है, तब जाकर आपको ये video प्रोवाइड कर रहे हैं, क्योंकि आप में से अक्सर काफ़ी सारे कैंडिडेट कमेंट करते रहते हैं कि sir bihar post matric scholarship का आवेदन का क्या हुआ। देखिए, आपको बता दें ये जो नोटिफिकेशन पेपर में बताया गया था कि आपका आवेदन स्टार्ट हुआ है। फिलहाल अभी हम चलते हैं इनके Website पे, आपको दिखाते हैं कि क्या कुछ अपडेट है। फिर आगे हम आपको बताएंगे कि जो भी कैंडिडेट इसके लिए आवेदन करना चाहते हैं तो क्या-क्या दस्तावेजें आपको देने की आवश्यकता पड़ेगी, जिसकी भी पूरी जानकारी आपको बताई जाएगी। आप video को अंत तक बने रहे। यहाँ पे आएंगे, अभी हम आ चुके हैं post matric scholarship के ऑफिशियल पोर्टल पे और नीचे देखेंगे आपको दो ऑप्शन मिलता है, एस सी एस टी के लिए और बी सी ई बी सी के लिए। आप जिस भी कैटेगरी से है उस पर क्लिक करेंगे तो एक ऑप्शन मिलता है न्यू स्टूडेंट रजिस्ट्रेशन का, जिस पे आप क्लिक करेंगे तो यहाँ पे आप देखेंगे एक ऑप्शन आपको मिलता है लास्ट डेट ऑफ एप्लीकेशन का, जहाँ पे देखेंगे 2021 का ही अभी तक डेट है। तो इससे स्पष्ट ये क्लियर पता चलता है कि अभी आवेदन स्टार्ट नहीं हुआ है। अपने से जो कैंडिडेट परेशान है उनको हम बता दें कि अभी आवेदन नहीं है, अभी आपको वेट करना है। अब आवेदन कब से स्टार्ट होगा, किस प्रकार आपको आवेदन लिया जाएगा और क्या-क्या दस्तावेजें आपको अपलोड करने की आवश्यकता पड़ेगी, जिसकी पूरी जानकारी समझिए। इस Website पे आएंगे जिसका लिंक हम दे दिए, या आप गूगल में सर्च करेंगे Online update stm इन। आप इस Website पे आएंगे, मोबाइल से करेंगे तो थ्री लाइन मिलेगा, जिस पे क्लिक करेंगे एक अदर का ऑप्शन मिलेगा, जहाँ पर एक स्कॉलरशिप का ऑप्शन मिलता है, जहाँ पर जितने सारे स्कॉलरशिप चलाए जा रहे होते हैं सबका अपडेट आपको यहाँ पे मिलता है। जहाँ पर एक ऑप्शन मिलेगा Bihar Post Matric Scholarship, जिस पे क्लिक करेंगे तो हमने इसमें सारी जानकारी बताया है। आप नीचे जब स्क्रॉल करेंगे तो यहाँ पे देखेंगे इसके लिए जो भी आवश्यक दस्तावेज है जिसकी एक सूची बनाई गई है, जिसमें क्या-क्या देना पड़ेगा समझिए। जैसे आपका आधार कार्ड, आधार कार्ड और मार्कशीट दोनों पे नाम और डेट ऑफ बर्थ आपका बिल्कुल एक जैसा होना चाहिए, कोई इसमें बदलाव नहीं होना चाहिए, क्योंकि आधार से अगर आपका वेरिफिकेशन यहाँ पे नहीं होता है तो अब तक आप फॉर्म को आगे नहीं भर सकते हैं, इस चीज़ को भी ध्यान रखिएगा। आवासीय प्रमाण पत्र आपको बनाने पड़ेंगे, साथ ही जाति प्रमाण पत्र और आय प्रमाण पत्र, ये तीनों प्रमाण पत्र अभी आपको रेडी करके रख लेना है। उसके बाद आप जिस भी कॉलेज में इंटरमीडिएट में नामांकन लिए होंगे आपको एक नामांकन रसीद मिला होगा जो आपको देने पड़ेंगे। एक बोनाफाइड सर्टिफिकेट आपको डाउनलोड करके कॉलेज से वेरीफाई कराना होगा। ये हम जब अप्लाई होगा तो उस समय आपको बोनाफाइड सर्टिफिकेट बनाने की कंप्लीट प्रोसेस आपको दिखा देंगे, तो आपको घबराना नहीं है। उसके बाद जो अंतिम परीक्षा आपने पास आउट किया, जैसे अगर मान लीजिए आपने इलेवेंथ में एडमिशन लिया तो टेंथ आपका अंतिम परीक्षा होगा, तो टेंथ का आपका मार्कशीट देना पड़ेगा। अगर ट्वेल्थ में है तो आपको टेंथ का ही मार्कशीट देना पड़ेगा। ये अंतिम डिग्री का प्रमाण पत्र है। जो भी पाठ्यक्रम आप में पढ़ रहे हैं उससे पहले जो भी आपने परीक्षा पास आउट किया वो उत्तीर्ण होना होगा। Mobile number, email ID, photo और सिग्नेचर आपको देने की आवश्यकता पड़ेगी। यहाँ पर डिले होने का रीजन है क्योंकि आपको पता होगा बिहार बोर्ड द्वारा अभी तक जो है इंटर एडमिशन की प्रोसेस चल रहा था, क्योंकि आपको पता होगा स्पोर्ट एडमिशन के थ्रू काफ़ी सारे कैंडिडेट का नामांकन हो रहा है। तो अब जाकर आपका जो नामांकन की जो प्रोसेस है बिहार बोर्ड द्वारा कंप्लीट करा लिया गया। अब बिहार बोर्ड के पास सूची चली जाएगी कि कितने कॉलेज में क्या सीटें हैं। उसके बाद यहाँ पे Bihar Post Matric Scholarship के लिए आवेदन की जो प्रक्रिया है इस मंथ में आपका स्टार्ट हो सकता है। वो डेट आपको यहाँ पे ऑफिशियल तौर पे नहीं बताया गया, तो वो डेट हम आपको क्लियर नहीं बता सकते, लेकिन आपका आवेदन इस मंथ में जो है शुरू हो जाएगा post matric scholarship के लिए। अब इनके तहत एक नई गाइडलाइन आई है, जो आप नीचे आएंगे तो Bihar Post Matric Scholarship के लिए जो नई गाइडलाइन है कैसे आवेदन होगा, इस video को आप ज़रूर देख लीजिएगा, ये आपके लिए काफ़ी फ़ायदेमंद होगा। जब भी आवेदन स्टार्ट होगा इसी Website के माध्यम से आप आवेदन कर पाएंगे, जिसका लिंक आपको यहाँ पर रजिस्ट्रेशन का मिल जाता है और साथ ही यहीं से आप सारी कामों को कर सकते हैं। तो आपके पास अभी समय है, आप थोड़ा सा वेट कर ले और जो दस्तावेज हमने आपको बताया इसको आप रेडी करके रखिए, क्योंकि आपका अक्सर कमेंट आने के कारण ये video हमको बनाना पड़ रहा है। फिर भी कोई डाउट है इस स्कॉलरशिप को लेकर कमेंट कर सकते हैं।
हमने सारी प्रोसेस को आपके बीच रखा। यहाँ पे आवेदन प्रक्रिया जब भी शुरू किया जाएगा आपको सबसे पहले हम टेलीग्राम चैनल पे अपडेट कर देंगे, आप हमारे टेलीग्राम चैनल से ज्वाइन हो सकते हैं। फिर भी कोई डाउट है इस स्कॉलरशिप के बारे में तो आप कमेंट कर सकते हैं, हमने सारी प्रोसेस समझाया। अब इनकम सर्टिफिकेट कैसे स्कॉलरशिप के लिए बनाना है उस पर हमने video बनाया है, वो video आपको यहाँ पे मिल रहा होगा, जाकर देखिए। Video देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।